तो दोस्तों, आज वीवो प्रो कबड्डी सीजन नाइन में बेंगलुरु बुल्स और यूपी योद्धा के बीच मैच हुआ। तो इस मैच को बेंगलुरु बुल्स ने अड़तीस पैंतीस तीन पॉइंट के मार्जिन से जीत लिया, क्योंकि दोस्तों आज यूपी योद्धा के तरफ से कोई डिफेंडर नहीं चले और जो कि प्रदीप नरवाल का सपोर्ट रेडर है वो भी नहीं चले, तो इसी वजह से इस मैच को यूपी योद्धा हार गए। बेंगलुरु बुल्स के तरफ से भारत उड्डा ने टोटल आठ रेड पॉइंट लिया, विकास कंडोला ने छः रेड पॉइंट लिया और नीरज नरवाल ने फिर से एक बार ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिखाया, उन्होंने पाँच रेड पॉइंट लिया और अमन ने पाँच टैकल पॉइंट लिया। तो दोस्तों पहले हाफ से ही बेंगलुरु बुल्स यूपी योद्धा के ऊपर डोमिनेट कर रहे थे। तो दोस्तों दूसरे हाफ में एक बार मौका आया था जब प्रदीप नरवाल रेडिंग करने गए थे और तीन खिलाड़ी बाकी थे बेंगलुरु बुल्स का, अगर दो मिनट बाकी था, अगर इसमें ऑल आउट देते थे प्रदीप नरवाल तो शायद इस मैच को यूपी योद्धा जीत जाते हैं। तो इसी मैच में संदीप नरवाल ने भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। संदीप नरवाल ने सिर्फ दो रेड पॉइंट ले आए जो कि पहले हाफ में ही हुआ था। और आखिर में ये मैच तो यूपी योद्धा हार गए, लेकिन दोस्तों एक पॉइंट मिल चुका है यूपी योद्धा को और उनका जो टोटल पॉइंट है छियासठ हो चुका है। अगर एक मैच टाई भी करते हैं या जीत भी जाते हैं तो ये क्वालिफाई कर जाएंगे प्लेऑफ्स के लिए। तो दोस्तों यूपी योद्धा को नंबर वन और टू पे जाना अब मुश्किल हो चुका है। तो दोस्तों यूपी योद्धा के तरफ से प्रदीप नरवाल ने आज सुपर टेन जड़ा और इस सीजन का 200 रेड पॉइंट पूरा किया। गुरदीप ने आज टोटल चार टैकल पॉइंट लिया जो कि यूपी योद्धा के सबसे ज़्यादा टैकल पॉइंट लेने वाले खिलाड़ी बने और बेंगलुरु बुल्स के लिए सभी खिलाड़ी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।